Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe Crochet. तो आज हम क्रोशिए से कुछ भी बनाने वाले नहीं हैं। मैं आपको जो mejikal Ring बनाते हैं, हम थाल पोस बनाना हो तब हम स्टार्ट करते वक्त जो बनाते हैं, कुछ इस तरह की देखिए पत्ती मैंने बनाई है, तो ये पत्ती स्टार्ट करते हैं तब भी हम mejikal Ring बनाते हैं। तो वो दो तीन तरीके से बनाई जाती है, तो वो कैसे बनाते हैं वो मैं बड़े आराम से दिखाती हूँ, क्योंकि ये सब चीज़ें बनाते वक्त मैं बताती हूँ, लेकिन उस वक्त इतना स्लो में नहीं बता पाती हूँ कि क्योंकि कुछ कुछ लोगों को समझ नहीं आता है, उसमें थोड़ा सा जल्दी होता है। तो तो बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम आप एक mejikal Ring के ऊपर एक वीडियो स्पेशल बनाओ ताकि हमें धीरे से बताओ तो समझ आ जाएगा कि आप किस तरह से बनाते हो। देखिए इस तरह की कैप बनानी हो तो भी हमें mejikal Ring की ज़रूरत पड़ती है। देखिए इसे स्टार्ट करने के लिए इस तरह के फ्लावर बनाना चाहता है तो इसे भी हम स्टार्ट करते वक्त mejikal Ring बनाते हैं। तो कई सारे कई सारी चीज़ें हम बनाते हैं तो पहले mejikal Ring बनानी पड़ती है। तो चलो मैं आपको पहले ये दिखाती हूँ, और ये सारी चीज़ें मैंने जो आपको दिखाई वो मेरे चैनल पर पहले से ही अपलोड हो चुकी है। अगर आप देखना चाहे तो चैनल पर जा कर के देख सकते हैं, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वहाँ पर मैंने जो भी चीज़ें बनाई है अपनी चैनल पे वो सारी फ़ोटो वहाँ पर अपलोड की हुई है, और वहाँ पर आप भी मुझे फ़ोटो भेज सकते हैं। आपने जो मेरी चैनल पे देख करके जो भी चीज़ें बनाई है वो। तो देखिए इस थाल पोच को हमने स्टार्ट किया है, वो पता ही नहीं चलता है, बिल्कुल बीच में होल नहीं रहा है। देखिए तो इस तरह से आप mejikal Ring बनाए तो एकदम स्टार्ट किया हुआ नज़र ही नहीं आएगा। देखिए पहले तो हम इस तरह से धागा ले लेंगे। देखिए इस धागे को इस तरह से पकड़ेंगे और दोनों उंगलियों के ऊपर हम इस तरह से धागा रखेंगे। इसके बाद हम ऐसे करके सामने की साइड ये धागा जाने देंगे। देखिए इस तरह से धागा लिया और सामने की साइड धागा जाने देंगे। फिर इस तरह से धागा रखेंगे और यहाँ पर इस उंगली से इसको दबा देंगे और यहाँ से क्रोशिया डाल करके इस धागे को हम नीचे से निकाल देंगे और इस तरह से हाथ को भी निकाल देंगे। तो देखिए हमारी रिंग बन करके रेडी हो गई है। अब धीरे से अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सर्कल बहुत बड़ा है, क्रोशिया करते वक्त हमें ठीक से नहीं पकड़ा जाएगा, तो इस धीरे से इस लूप को थोड़ा सा खींच लीजिए, बाद में आप क्रोशिया करना स्टार्ट कीजिए। एक, दो और तीन, हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तो इसकी हाइट के लिए हम तीन चेन बनाएंगे। देखिए तो अब चाहे जितना आप डबल क्रोशिया इसमें बना लीजिए, जितना भी आप बनाना चाहते हैं। फिर इसके बाद इसको कैसे खींचते हैं वो भी मैं आपको बता दूं। तो देखिए ऐसे ये डबल क्रोशिया हो गया और अब हम इसे खींच करके मैं दिखाती हूँ आपको। तो देखिए अब ये हमारा पूरा हो गया। अब जो भी जहाँ पर भी है उस तरह से इसकी जो इसमें ये जो एक दूसरे के अंदर जो फंस गए हैं इसे निकाल करके हम इसको सीधा कर देंगे। पहले तो हम क्रोशिया करते हैं तो एक दूसरे के अंदर इस तरह से चली जाती है ये, तो इस तरह से इस धागे को निकाल देंगे और फिर इसको खींच लेंगे। देखिए तो बड़े आराम से ये सर्कल हमारा बन गया। तो अब हम इसको, इस सर्कल को यहाँ से इसके साथ तीसरी वाली चेन में जोड़ देंगे। देखिए तो ये सर्कल हमारा बन करके रेडी हो गया। और इस धागे को यहाँ पर खींच करके इसके नीचे यहाँ पर नोट लगा देनी है हमें। एक दूसरे के क्रोशे के अंदर डाल करके इस तरह से नोट आप लगा दीजिए तो ये खुलेगा भी नहीं और बीच में होल भी नहीं बनेगा हमारा। हम खींच करके वहाँ पर नोट लगा देंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा। तो एक इस तरह से, और अब हम दूसरी बार किस तरह से बनाएंगे वो मैं बताती हूँ। देखिए अब जो हम बनाएंगे वो दो धागे दो बार लपेटेंगे। जिस तरह से हम वो धागा हमने शुरू किया था इसी तरह से करेंगे। उंगली पर रख देंगे और एक और दो, दो बार लपेटेंगे, फिर इसको इस तरफ जाने देंगे और अब हम इसे नीचे से यहाँ से निकाल देंगे और फिर यहाँ पर पकड़ लेंगे और इस धागे को हम नीचे कर देंगे। देखिए इस तरह से। और अब हमने जो ये दो बार धागा घुमाया था इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और इस दो धागे, दो बार धागा घुमाने का मतलब है कि आपका सर्कल बहुत ही अच्छा बनता है, बीच में बिल्कुल होल नहीं रहता है और एकदम फ्रेश दिखता है। और एक बार धागा घुमाएंगे तो भी अच्छा बनेगा, लेकिन इस दो में जो बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनता है, एकदम फिट रहता है। तो आप थाल पोस वगैरह स्टार्ट करें तो कोई भी बड़ी चीज़ बनाते हो तो आप इस दो बार धागा घुमाने से ही स्टार्ट कीजिए। तो मैं आपको क्रोशिया करके दिखाती हूँ फिर कैसे इसको खींचना है।
तो देखिए मैंने इसमें क्रोशिया बना लिया है, दस बारह बार होगा, मैंने गिना नहीं है। लेकिन अब हम इस खुले हुए हिस्से को पहले खींचेंगे, देखेंगे। देखिए इसको खींचेंगे तब यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि इन दो में से कौन सा वाला खींचा। देखिए इसको खींचते वक्त हमें वहाँ पर ध्यान रखना है, तो कौन सा वाला खींचता है, ये वाला खींचा हमारा। देखिए ये जो अंदर है छोटा है वो वाला हमारा खींचा। देखिए थोड़ा सा शॉर्ट हो गया, मैंने खींचा इसलिए। देखिए फिर से ये वाला खींचता है मेरा। इसे खींचने के बाद हमें देखना है, तो ये वाला खींचा। तो अब जो हमारा खींचा है इसे पकड़ के हम पहले इनको टाइट कर देंगे। जो हमारा पहले खींचा इसको खींचने के बाद ये वाला खींचा, तो इसे हम पहले खींच लेंगे यहाँ से, इस तरफ से। हमें देखना है कि हम खींचते हैं तो हमारा कौन सा वाला हिस्सा खींचता है। ये वाला खींचता है तो हम इस साइड से नहीं खींचेंगे, ये वाला खींचता है तो हम इस साइड से खींचेंगे। देखिए तो ये पहले टाइट हो जाना चाहिए, एक पहले टाइट होगा, एक बाद में टाइट होगा। तो एक हमारा टाइट हो गया और अब हम इसको खींचेंगे तो ये ये हमारा टाइट होगा। देखिए और ये सर्कल आप जब बनाएंगे तब आप मुझे बताएंगे कि आप ये सर्कल कितना अच्छा बनता है। तो अब हमें इसे स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देना है। देखिए ये सर्कल बहुत ही अच्छा लगता है। आप अगर कानों के लिए इयरिंग्स बनाना चाहते हैं तो इसमें भी ऐसे राउंड बनाते हैं हम, और कुछ ऐसी पैटर्न होती है तो शायद आप ऐसा सिंपल सर्कल बना करके जो इयरिंग्स का लॉक आता है वो यहाँ पर डाल दे तो भी ये बहुत अच्छी लगेगी। तो इस जैसी हम चीज़ें बनाते हैं छोटी छोटी, तो इसमें ये वाला सर्कल बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा और एकदम फ्रेश दिखेगा। तो अब हम तीसरा सर्कल बनाएंगे, वो हम चेन लेकर के बनाएंगे। तो ये किस तरह से बनाते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए इसे तो हम सिंपल सी चेन लेकर के, इसमें होल भी बीच में बनता है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन ली, फिर पहली वाली चेन में डाल करके हम स्लिप टिच कर देंगे। स्लिप टिच कर दिया। इसके बाद हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इसके अंदर डाल करके हमें जितने भी क्रोशे बनाने हैं उतना हम बना लेंगे। तो इसे बीच में थोड़ा सा होल रहेगा और इसे खींचने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें तो हमने चेन ली है, चेन हमने जॉइंट कर दी है, तो इसे खींचने में आ, कोई बात ही नहीं आती है, क्योंकि इससे तो टाइट नहीं होगा। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा धागा है वो हम साथ लेते हैं। जब हमारा सर्कल पूरा हो जाएगा तब हम ये धागा काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसका सर्कल बनेगा।
आप अगर छोटा सर्कल बनाना चाहते हैं तो कम चेन लीजिए, अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा लीजिए। देखिए इस सर्कल के बीच में थोड़ा सा होल बना रहता है क्योंकि इसमें हमने चेन से किया है। देखिए ये सर्कल भी बड़े आराम से बनता है, लेकिन इसमें होल रहता ही है। हम अगर बहुत छोटा और या दो और तीन चेन लेकर के बनाएंगे तो इसमें क्रोशिया जाएगा नहीं, तो इसमें हम इतने सारे डबल क्रोशिया नहीं बना पाएंगे, तो हमें थोड़ी सी ज़्यादा चेन बनानी ही पड़ेगी। इसलिए ज़्यादातर mejikal Lup बना करके ही ऐसी चीज़ें बनाई जाती है। देखिए हमें ये वाली पत्ती बनानी है तो इस तरह से रिंग से नहीं बनेगी, हमें इसमें mejikal Lup ही बनाना पड़ेगा। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में आई बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.